दोस्तों क्या आप अक्सर बिमार पढ़ते हैं यदि हां तो शायद यह संकेत है कि आपके प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत नहीं है एक व्यक्ति को स्वस्त रहने के लिए अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत रखना जरूरी है ताकि वे बिमारी से लड़ सके जि एक से अधिक बिमारियां होने की संभावना होती है इसलिए अच्छे स्वास्थे के लिए एक स्वस्त अहार का सेवन करना जरूरी होता है ऐसे में लहसून और शहद का सेवन बहुत ही लापकारी होता है इंदो तत्वों का मिक्षन आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को काफ इसका सेवन करके आप अपने रक्त प्रभा को बढ़ा सकते हैं क्योंकि शहद और लैसुन में विटामिन और खनीच की भरपूर मात्रा होती है इसके अलावा यह है कलिस्ट्रोल और ट्राइगलिस्ट्रोल के स्थर को कम करता है और साथ ही आपके रक्त को गाड़ा होने से रो इसे में बहुत से लोग एनरजी को बनाए रखने के लिए कई प्रकार के एनरजी ड्रिंक्स का सेवन करते हैं लेकिन कुछ समय बाद आपको इन ड्रिंक्स से नुकसान होने लगता है क्योंकि यह चीनी और कैफिन से भरपूर होते हैं लेकिन शहद उरजा से भरपूर होने के कारण बिना किसी नुकसान के लाग देता है इसलिए अपने दिन के शुरुवात लहसुन और सहथ के साथ करना सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है लहसुन और शहद का उप्योग करना एक ऐसे विदी है जो पूरे दुनिया में लोग प्रिया है जब आप हर सुबा कच्छे लहसुन और शहद का सेवन करते हैं तो आपके शरीर का फैट कम होने लगता है नमबर चार तोचा के लिए जब आप अपने दैनिक दिन चरिया में शहद के साथ लहसुन को खाना शुरू करते हैं तो आप ट्राय स्किंजर छुटकारा भी पासकते हैं इस मिश्रण को दैनिक आधार पर खाने से आपकी त्वजा से जुड़ी समस्याएं दूर हो जाती हैं नमबर पाँच सर्दी से बचाएं शहद और लहसुन में मौजूद एंटिबैक्टिरियल गुण सर्दी और एलर्जी का इलाज करने में मदद करते हैं इसलिए अगर आप सर्दी जुकाम से परिशान रहते हैं तो आपको आज से ही इस मिश्रण का सेवन शुरू कर देना चाहिए नमबर छे इम्यूनिटी को मजबूत बनाएं लहसुन और शहद का मिश्रण प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करता है कैंसर जैसे बिमारियों से बचने के लिए अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत रखना महत्वपूर हैं इसलिए लहसुन और शहद का सेवन आपकी इम्यूनिटी को मजबूत रखने में बहुत अच्छा रहता है